दोस्तों आज की कहानी है ममी जी काम वाले लगा लीजिए लेकिन मुझे से कोई उमिद मत रखिए दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सेनल को सबस्क्राइब नहीं किया उटो कर लीजिए ताकि आपके पास पौंस सके अर नया वीडियो गर में मेमान आने वाले हैं और ये कैसे सकल बना रखी है कभी कभी आईना भी देख लिया करो अमन ने सीड़ते वे अपनी पत्नी नेना से का अमन तुम तो ऐसे बात मत करो प्लीज सब बोलते हैं मैं फिर भी सैन कर लेती हूँ लेकिन तुम से तो थोड़े से प्यार की उमिद करती हूँ आँखिर पत्नी हूँ तुमारी आज कल मेरी तब्यक ठीक नहीं रहती इधर पीरियर्स भी गड़बर सवरे हर समय ठकावट लगी रहती है मैं ऐसा लगता है बस आखी बंद कर लेटे रहो कोई काम करने का मन नहीं करता इसलिए बहुत धीमी गती से सारे काम निवटाती हूँ तो घर में सबको लगता है कि मैं जान भुज कर अपनी तब्यक खराब होने का नाटो करती रहती हूँ नेना ने बहुत धीमी आवाज में अपनी बात ख़ी और अगर आगे कुछ बोलती तो सस में रोने लगती नेना ये सब तो जिन्दगी में सलता ही रहता है हर समय रोना रोना आच्छा नहीं लगता सलो उठो और अपना सेहरा सही करो वरना में मां क्या कहेंगे कैसे बहु है जिसके सेरे पर जराबी रोनग नहीं है उन्हें लगेगा कि हमें उनका आना आच्छा नहीं लगा अमन की बाते सुनकर नेना का दिल कटकर रह गया लेकिन ये समय कुछ कहने से कुई फाइदा नहीं इस ये जैसे तैसे उड़ कर सहरा सही की और आइना देखा तो तकलिफ सहरे से जलग रही थी लेकिन गर में कोई समझने को तियार नहीं था सास सुझेट जेठानी ननन का समझ में आता है लेकिन अपना पत्ची जिसके सास साँझ भेरे लेकर आई उसे ही मेरी कोई परवा नहीं है किसी और से सीखवा करे गर में सास सुझेट जेठानी उनके दो बच्चे ननन सभी है लेकिन कोई आपने आपे किलास पानी भी नहीं लेता जेठ जेठानी दोनों सर्विस करते इसलिए जेठानी जी सुब जेठ जी के साथ गर से निकल जाती और साम को उनी के साथ आती फिर तो हो रसई गर में जागती भी नहीं एक तो कमा सुझ भव इसलिए सब की दुलारी थी इसलिए सासुमा उन से किसी काम के लिए नहीं कहती थी जब की वह अपनी तन खवा में से एक पैसा भी घर में खरस नहीं करती पूरा दिन नेना जेठानी जी के दोनों बच्चों को भी संबालती अभी उसके खुद के बच्चे नहीं थे इसका भाइदा घर में सब उटाती है कि अगर अभी तो तुमारे बाग बच्चे नहीं है तो तुमारे पास क्या काम रहता है नेना को भी कोई परिशानी नहीं होती बच्चों को संबालने में ननन जी के तो क्या ही कहने जेठानी तो सर्विस करती थी गर से बार रहती थी लेकिन वह तो गर में रहते हुए भी मेमान थी उन्हें तो बाई के बच्चों से भी मतलब नहीं रहता कि बच्चों को पढ़ा दे उनका होमरक ही करवा दे बस बैटे बैटे नैना पर हुकुम सलाती रहती या फिर मा के कान भरती रहती गर के कान निवटाने के बाद नैना को एक मिनट से नहीं मिलता और वह बच्चों को पढ़ाने बैट जाती उस पर भी सासु जी सुनाती रहती कि तुम करती क्या हो इधर उस दिनों से उसकी तब्य ठीक नहीं सद रही है लेकिन सबसे कहने के बाद भी कोई उसकी तरब दियानी नहीं दे रहा और आज तो पती ने भी सुना दिया उसने बहुत जिल मन से दिखावे के लिए अस्ते हुए मैमानों की खातिरदारी की और उनके जाते ही फिर से निदाल वोकर लेट गई और रोने लगी तबी जैसे उसके अंतर मन से आवाज है जितना सुनोगी सूप रहोगी उतना ही सब तुमें बेमकू बढाएंगे इसलिए अपने बारे में खुद सोसो और उटो तुमें कोई डॉक्टर की या नहीं ले जारा तुम खुद सली जाओ पड़ी लिखी आज के जमाने की हो कोई अंपड़ गवार नहीं जो सब के सारे बैटी रोती भी सूड़ती रहती हो अपने अंतमरान की आवाज सुन कर उसे लगा की बिल्कू सही बात तो है मैं अपना धियान खुद रख सकती हो और उट कर तियार हुई कैब भूक की और डॉक्टर के यां पॉंस गई डॉक्टर को अपना सारा हाल बताया तो डॉक्टर ने कुछ सैक अप की और कुछ होते वे बोली बहुत बहुत बदाई नेना जी आप माँ बनने वाली है लेकिन आपका सरीर बहुत कमजोरे और आपके सरीर में हीमोगलोबिन की भी कमी है इसलिए आपको अपना बहुत द्यान रखना पड़ेगा आपके हैस्पेंड या घर से कोई साब में आया हो तो में उन्हें ये सब बता देती हूँ नेना माँ बनने की खुश खबरी सुन बहुत खुश हुई लेकिन तुरंती उसके सेरे पर मायूसी साब गई और गोली कोई नहीं आया मेरे साब घर में समलोड लगता है मैं बहाने बनाती हूँ आराम के लिए लेकिन अगर मैं माँ बनने वाली हूँ तो मुझे जीम विसलाना या उल्टी जैसे कोई लगशन क्यों नहीं दिखाई दिये ये जरूरी नहीं होता कि गरबावस्ता की सुरुआत में सबी का जीम विसलाना या उल्टी आई सब के अलग अलग लगशन होते हैं आपके पीरियर्स भी घडबर रहते हैं इसी वज़े से आपको ये सब दिकत ओ रही हैं नैना जी कोई नहीं देता दियान तो मत दे लेकिन आप माँ बनने वाली हैं इसलिए आपको खुद ही अपना दियान रखना होगा अगर नहीं रखेगी तो बच्चे से हाथ दो बैटे की डोक्टर की बास सुनकर नैना ने द्रण निर्शय किया कि अब वो उतना ही सुनेगी सहेगी जितना उसके लिए सही रहेगा उससे ज़्यादा नहीं गर आकर वो सुब साब लेट गई फिर उटी और एक प्लेट में अपने लिए फल काटे और एक गिलास दूल लेकर अपने कमरे में सली गई पीसे पीसे सास ननन आ गई और कमरे में पती देव तो बोलने के लिए त्यार बैटे ही थे ये क्या तरीका हुआ घर में किसी को भी खाना नहीं पुशा और नहीं परोश कर दिया और आपने लेकर बैट गई मारानी जियाव से ऐसा रोज यसा ही होगा मुमी जी अब में मा बनने वाली हो इसलिए अपना दियान सबसे पहले रखूंगी किसी और का दियान क्यों रखूं जब मैं परिशान दी तब किसी ने मेरी एक नहीं सुनी कोई मुझे डॉक्टर के पास तक नहीं लेकर गया ये मेरे पती आप लोगों के साथ आने देने में हर समय आगे रहते थे लेकिन पती द्रम निबाने में सुक गए डॉक्टर ने साब साब सब्सक्राइब में कहा है कि मेरा सरीर बहुत कमजोर है हीमोगलोबिन बहुत कम है अगर मैंने अपना दियान नहीं रखा तो साइब बच्चे से हाथ दो इसलिए आप लोग अपने घर के कांद खुद करिए या फिर काम वाले लगा लेजिए लेकिन मुझे से कोई उमीद मत रखिए नेना के मुझ से ऐसी बाते सुनकर सब हक्के बक्के रह गए और सब नारा जोकर वां से सले गए पती हमां को जरूर अपनी गल्थी पर आपसो और वो ने आगे बढ़कर पदनी को संभाला बदाई दियो अपनी गल्थी की माफी भी मागी नेना समसे बड़ी गल्थी मेरी हैं लेकिन अब और नहीं मैं तुम्हारा पूरा दियान रखूगा ठैकी मैं भी तो पापा बनूगा आमन के मुझ से ऐसी बाते सुनकर नेना को बहुत अच्छा लगा अगर आज वो अपने लियावाद नहीं उठाती तो हमेशा के लिए इस गर में कोई उसकी कीमत नहीं समझता सब ऐसे ही उसका फाइदा उठाते रहे